नमस्ते दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel YouTube सहेली पूजा में। दोस्तों, आज का ये वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाला है क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि प्रेगनेंसी के दौरान उल्टी की समस्या क्यों होती है, इसके पीछे क्या कारण होती हैं, अगर आपको उल्टी आ रही है ज़्यादा तो आप इसे कैसे कंट्रोल कर सकती हैं, कौन-कौन से उपाय करने चाहिए और मोस्ट कॉमन क्वेश्चन जो मुझसे अक्सर पूछा जाता है कि मैम अगर उल्टियाँ ज़्यादा आती हैं या कम आती हैं तो क्या इससे पता लग सकता है कि होने वाला बेबी Baby boy है या फिर बेबी गर्ल है। मेरी दो प्रेगनेंसी हुई है और मैंने बहुत सारी ऐसी अनुभव की है जिसके आधार पे आपको बहुत सारी चीज़ें मैं हंड्रेड परसेंट सही बता सकती हूँ। तो ये वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाला है, इसको लास्ट तक जरूर देखना फ्रेंड्स। और वीडियो आपको पसंद आएगी तो लाइक का भी बटन जरूर प्रेस कर देना और जो भी नए व्यूवर्स हैं उन सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि ऐसे ही मोर लेटेस्ट और इंफॉर्मेटिव वीडियो के नोटिफिकेशन आपको प्रतिदिन मिलते रहें। आइए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जैसे ही महिला प्रेगनेंसी कंसीव कर लेती हैं, प्रेग्नेंट हो जाती हैं, वैसे ही महिला के अंदर काफ़ी सारे हार्मोनल बैलेंस जो हैं वो बिगड़ जाते हैं। कुछ ऐसे हार्मोन्स होते हैं जिनकी मात्रा बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। ऐसे तीन हार्मोन होते हैं जो प्रेगनेंसी कंसीव करने के तुरंत बाद बढ़ जाती हैं, जिसका नाम है एस्ट्रोजन, प्रोजेस्ट्रॉन और एचसीजी। खास करके एचसीजी की मात्रा जो है और एस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रॉन की मात्रा बढ़ने की वजह से महिला को मॉर्निंग सिकनेस की परेशानी होती है। या फिर इसका दूसरा कारण होता है कि अगर आपकी ट्विंस बेबी है, प्रेग्नेंट हैं आप दो बच्चों के साथ, तो फिर इस कंडीशन में आपको मॉर्निंग सिकनेस की समस्या ज़्यादा हो सकती है। ये एक आम प्रॉब्लम है जो हर दूसरी तीसरी माओं में देखा जाता है फ्रेंड्स, तो इसमें ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं होती है। जैसे ही आप पहले तीन तिमाही को क्रॉस कर लेती हैं वैसे ही ये परेशानी आपकी ऑटोमेटिकली धीरे-धीरे कम होने लगती है। लेकिन कई सारी महिलाएं ऐसी भी होती हैं जो पानी तक नहीं पचा पाती हैं और उन्हें पानी पीने के बाद भी उल्टियाँ आती हैं। ये थोड़ा सा सीरियस कंडीशन हो जाता है क्योंकि अगर माँ ज़रूरी चीज़ों का, पोषक तत्वों का सेवन नहीं करेंगी तो बच्चे का विकास सही रूप से नहीं हो पाएगा। खास करके पहले के तीन महीने में मिसकैरेज के चांसेस भी ज़्यादा होते हैं, तो इस वजह से बच्चे को ज़रूरी पोषक तत्व पहुंचना बहुत ही ज़्यादा अनिवार्य हो जाता है। इसलिए मेरी हर माओ से रिक्वेस्ट है जिनको मॉर्निंग सिकनेस की परेशानी है वो खास रूप से जो टिप्स मैं आपको बता रही हूँ वो ज़रूर फॉलो करिएगा और मॉर्निंग सिकनेस की समस्या को आप कुछ हद तक दूर कर सकती हैं। सबसे पहला ये होता है कि फ्रेंड्स, जैसे ही आपको मॉर्निंग सिकनेस की समस्या चालू हो गई है वैसे ही आपको ये ध्यान में रखना है कि आपके शरीर में पानी की कमी नहीं होनी चाहिए, आपका शरीर डिहाइड्रेट नहीं होना चाहिए। ये बहुत रिस्की कंडीशन हो जाता है क्योंकि जो बच्चा पानी की थैली में है, एमनियोटिक द्रव्य के अंदर है, ये इस पानी की थैली का लेवल भी आप जब पानी का सेवन करते हैं इसी पे डिपेंड करता है। अगर पानी की थैली में पानी की मात्रा अच्छे से होगी तभी भी बच्चे का विकास अच्छे से होगा और आपकी नॉर्मल डिलीवरी भी हो पाएगी। ये खास रूप से आप ध्यान में रखिएगा। सबसे पहली बात यह है कि आपको दिन भर में करीब तीन करीब आपको तीन लीटर पानी पीना ज़रूरी होता है। अगर आपको इसको ग्लास के हिसाब से समझना है तो करीब तेरह से चौदह ग्लास आपको दिन भर में पानी का सेवन करना ही करना है। आप किसी भी नॉर्मल वाटर को यूज़ कर सकती हैं, या मटके का पानी हो या फिर फ़िल्टर का पानी हो। सेकंड ये होता है कि कई सारी महिलाएँ मॉर्निंग सिकनेस की समस्या से इतनी ज़्यादा परेशान होती हैं कि उनको पता नहीं होता है कि घरेलू कुछ ऐसे भी उपाय होते हैं जिससे कि आप बहुत ही आसानी से इन सारी परेशानियों को दूर कर सकती हैं। आपको जैसे ही मॉर्निंग सिकनेस स्टार्ट हो, उल्टी की समस्या बहुत ज़्यादा हो रही हो, वैसे ही आप अदरक वाली चाय बना के पी सकती हैं। इसके लिए आपको एक बाउल में थोड़ा सा पानी लेना है, एक कप, साथ में मिलाना है थोड़ी सी बिल्कुल चुटकी भर चाय की पत्तियाँ। आपको पानी को अच्छे से उबाल लेना है और जो आपने कूट कर अदरक डाला है उसको अच्छे से ढक कर उबालना है ताकि जितनी भी अरक हो वो पानी में ही रह जाए। इसके बाद जब आप छानेंगे इस पानी को तो आपको एक चम्मच शहद मिलाना है और तीन चार बूंदे आप नींबू के इसमें डाल लीजिए और इस चाय का डेली दो बार सेवन करिए, सुबह और शाम। ये बहुत अच्छा होता है आपकी उल्टी की समस्या को कंट्रोल करने के लिए। सेकंड, आपको पानी अच्छे से पीते रहना है और थर्ड, आपको नींबू पानी भी बहुत फ़ायदा कर सकता है। जो सिंपल चीनी और जो शक्कर होती है, एक गिलास पानी होती है और आधा नींबू है, इसको निचोड़ लीजिए, मिला लीजिए और पी लीजिए। ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। कुछ चीज़ों का और भी ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत होती है। बहुत सारी महिलाएँ मॉर्निंग सिकनेस की समस्या से इतनी परेशान होती हैं कि खाना पीना तक छोड़ देती हैं। आपको ऐसा बिल्कुल नहीं करना है, ऐसा करने से आपकी समस्या और ज़्यादा बढ़ जाएगी। आपको टाइम टू टाइम यानी थोड़ा बहुत स्नैक्स ज़रूर लेना है। अगर आप बिल्कुल अन्न नहीं ले पा रही हैं तो आपको फल ज़रूर खाना चाहिए। अगर आप फल का भी सेवन नहीं कर पा रही हैं तो जूस ज़रूर पीना चाहिए, जिससे कि ज़रूरी पोषक तत्व बच्चे तक पहुंचते रहें। बीच-बीच में आप थोड़ा बहुत सौंफ खा सकती हैं और थोड़े से नट्स भी ले सकती हैं, जैसे कि काजू, पिस्ता, बादाम। आपको जो भी नट्स अच्छे लगते हैं वो आप सूखे में भी इस्तेमाल में ला सकती हैं। इससे आपकी बहुत ही हद तक कंट्रोल हो जाएगी उल्टी की समस्या। अब हमने ये जान लिया कि उल्टी की समस्या क्यों होती है प्रेगनेंसी के दौरान और आप इसको कैसे कंट्रोल में कर सकती हैं। लेकिन कुछ चीज़ें और भी जानना आपको ज़रूरी है। मेडिसिन्स वगैरह आप विदाउट किसी भी डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के ना लें अपने मन से, ये बहुत ज़्यादा डेंजरस हो सकता है। इसके लिए अगर बहुत ज़्यादा उल्टी की समस्या है तो लास्ट ऑप्शन है कि डॉक्टर से आप मेडिसिन ले सकती हैं। प्रेगनेंसी में कुछ ऐसे मेडिसिन होते हैं जो कि आपको बिना डॉक्टर से सलाह के नहीं लेना है, इसके साइड इफेक्ट आपके बच्चे को नुकसान पहुँचा सकती हैं। अब हम ये जानते हैं कि बेटा और बेटी क्या साबित हो सकता है उल्टी के द्वारा। तो सबसे ज़्यादा फ्रेंड्स आपको ज़रूरत है समझने की ये कि जो उल्टी की समस्या है वो हार्मोन के वजह से होती है, हार्मोन के बैलेंस के बिगड़ने से होती है। ऐसा कहीं भी शोध में साबित नहीं हो चुका है कि जिन महिलाओं को ज़्यादा उल्टी होती है उनको ladka hoga और जिन महिलाओं को बिल्कुल भी उल्टी नहीं होती है उनको लड़की होगी। कहीं कहीं ये उल्टा भी हो जाता है, जिन महिलाओं को बिल्कुल भी मॉर्निंग सिकनेस नहीं है उनको Baby boy हुआ है और जिन महिलाओं को काफ़ी ज़्यादा मॉर्निंग सिकनेस की समस्या थी उनको बेबी गर्ल हुई है। तो फ्रेंड्स, उल्टी ज़्यादा या कम होना ये इस बात पे डिपेंड करता है कि महिला के हार्मोन का बैलेंस का कंडीशन क्या है। आइडियली होप इस वीडियो से आपको बहुत सारी इंफॉर्मेटिव नॉलेज मिली होगी। इस वीडियो को जरूर शेयर कर देना और लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। आज के लिए फिलहाल फ्रेंड्स इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, टेक केयर, नमस्कार।